Welcome back friends, this is current affairs funda. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी के Third Week की मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस। इसमें हमने सबसे अच्छे जो वीक में क्वेश्चंस निकले हैं उसका ये Part 1 होगा, इसका Part 2 बहुत जल्द आप तक आएगा। तो दोस्तों जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस लोगो बटन पर क्लिक करके जो बेल आइकॉन है इस पर क्लिक करके रेगुलर Updates आप ले सकते हैं। साथ में दोस्तों वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने डाउट जरूर पूछें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अभी तक फरवरी मंथ में दो वीक हमने कंप्लीट किए हैं, तो इस दो वीक के चार पार्ट हैं, पी वन और पी टू यहाँ पर। तो चार वीडियोस अभी तक बन चुकी हैं, वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख भी सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। इसमें जैसा कहा गया है, in which city eleventh international aerospace and defence exhibition Aero India 2017 held. अभी हाल ही में एक डिफेंस की इवेंट, इवेंट होती है, तो ये eleventh international aerospace and defence exhibition है जिसको हम कहते हैं एरो इंडिया 2017। तो ये भी हाल ही में कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ दोस्तों बेंगलुरु में, ठीक है। इससे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि यहाँ पर टोटल इक्यावन कंट्रीज ने पार्टिसिपेशन किया अपना, ठीक है। और साथ में बात की जाए भारत की ओर से किन टीमों ने हिस्सा लिया, तो aerobatic team participating in this show will be Sarang team Indian air force और Surya Kiran team Indian air force, ये तो भारत की ओर से थी। और स्कैंडिनेवियन एयर शो टीम जो है स्वीडन की, वो थी यहाँ पर। और साथ में इबोक्स एरोबेटिक टीम जो है ब्रिटेन की, वो यहाँ पर थी, ठीक है। तो ये डेटा जो है इसको भी आप साथ में नोट डाउन कर लें। और एक चीज़ और है कि it is the second largest air show in the world after Paris air show. बात की जाए जो पेरिस का एयर शो होता है उसके बाद ये सेकेंड लार्जेस्ट एयर शो होता है वर्ल्ड में, ठीक है। तो इस वजह से ये इवेंट जो है इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। और ये पाँच दिन ये बेसिकली एक इवेंट चलता है और किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है ये आप नोट डाउन कर लें, डीईओ के द्वारा ये ऑर्गेनाइज होता है, ठीक है, ऑर्गेनाइज बाय डीईओ। ये है डिफेंस एग्जीबिशन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों हम यहाँ पर बात करते हैं। इसमें कहा गया है India and which country seeks partnership in a number of sectors such as aerospace, automation, medical devices, pharmaceutical, biotechnology and IT, information technology. तो अभी भारत ने एक कंट्री के साथ में पार्टनरशिप किया है, तो आपको बताना है कि भारत ने किस कंट्री के साथ में अभी कुछ नंबर ऑफ फील्ड्स में पार्टनरशिप किया है, जैसे एरोस्पेस में, ऑटोमेशन में, मेडिकल सर्विसेज में। तो ये किस कंट्री के साथ किया है? ये किया है दोस्तों थाईलैंड के साथ में, ठीक है।
तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर थाईलैंड की बात की जाए तो इसकी कैपिटल क्या है, ये है बैंकॉक, और करेंसी है थाई, और किंग है वहाँ के बाजी रालकोनगोन, ठीक है। ये नाम नोट डाउन कर लें। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि ये दो देशों के बीच में जो ये समझौते हुए हैं, भारत और थाईलैंड के बीच में, ये ट्रेड को बूस्ट करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाले भी हैं। थर्ड क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं। इसमें कहा गया है Loktak lake is situated in which state. तो ये है दोस्तों कहाँ पर, मणिपुर में, ठीक है। अब मैं आपको एक इससे जुड़ी एक खबर बताना चाहूँगा। ऐसा हुआ है कि भारत का पहला फ्लोटिंग एलिमेंट्री स्कूल जो है वो अभी हाल ही में मणिपुर का जो एक लोकटक लेक है वहां पर ये फ्लोटिंग एलिमेंट्री स्कूल जो है इसका इनोग्रेशन वहां पर किया गया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। और लेक कौन सी है, लोकटक लेक मणिपुर में। तो ये न्यूज़ बन सकती है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए ये इंपॉर्टेंट भी है। दूसरी चीज कि ये विलेज का क्या नाम है वो आप नोट डाउन कर लें। ये है चांपू खंगपुक फ्लोटिंग विलेज, ठीक है, ये विलेज का नाम है, मणिपुर का जो विलेज है। तो इसमें क्या है कि बोला जाए कि एक फ्लोटिंग मतलब तैरता हुआ स्कूल भी आप इसको कह सकते हैं कि पानी के ऊपर घास फूस से बच्चों के पढ़ने के लिए एक जो उनको शैक्षिक सुविधाएं दी जा सके वहाँ पर, तो इस वजह से इसको हम फ्लोटिंग एलिमेंट्री स्कूल ही कहते हैं, ठीक है। और अभी वर्ल्ड वेस्टलैंड डे जो है दो फरवरी को मनाया जाता है, तो इस मौके पर इसका शुभारंभ भी किया गया, ठीक है। तो आप इस चीज़ को भी नोट डाउन यहाँ पर साथ में कर सकते हैं, फाइन। और अभी करंटली जो है यहाँ पर बात की जाए लगभग 40 स्टूडेंट जो है वो क्लास थर्ड के उन्होंने यहाँ पर एजुकेशन स्टार्ट कर दी है लेना, ठीक है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट भी है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में थोड़ा शिक्षा का स्तर कमजोर है, तो उसको मजबूत करने के लिए ऐसे कदम उठाने की वहां पर जरूरत भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया कि Kambala the traditional buffalo race recently legalise in which state. एक कंबाला एक तरह से ट्रेडिशनल बफेलो रेस फेस्टिवल होता है, तो इसमें क्या होता है कि बफेलो की रेस होती है और इसको हम कहते हैं कंबाला। तो ये किस राज्य का ये बेसिकली फेस्ट होता है, तो ये है दोस्तों कर्नाटका का। अभी इसका क्या हुआ था, ये मामला कोर्ट में चला गया था, ठीक है। तो कोर्ट में जब ये मैटर चला गया, क्योंकि पी, जो पीटा आपने नाम सुना होगा, पी ई टी ए, पेटा, ये बेसिकली इसने कर दिया था कि इसको मतलब अप्रूवल नहीं दिया था। कहा था कि ये फेस्ट, फेस्ट जो है वो इलीगलाइज है, इसको नहीं होना चाहिए, इससे जानवरों के ऊपर जुल्म उठाया जा रहा है, तो इस वजह से इसके ऊपर काफ़ी कंट्रोवर्सी हो रही थी। तो क्या था कि prevention of cruelty to animal, तो ये जो एक अमेंडमेंट एक्ट है ये कर्नाटका की गवर्नमेंट ने 2017 का बिल लाया और जिसमें उन्होंने लीगलाइज कर दिया कि कंबाला जो बुलक कार्ट रेस है कर्नाटका में होती है, ये फेस्ट है, तो ट्रेडिशनल फेस्ट है और ये होगा, इसको बिल के थ्रू पास कर दिया गया। तो कर्नाटका की असेंबली ने भी हाल ही में prevention of cruelty to animals Karnataka amendment bill 2017 के नाम से इसको पास कर दिया, जिस वजह से कंबाला फेस्टिवल जो बफेलो रेस होती है वो स्टार्ट हो गई वहां पर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों हम यहाँ पर बात करते हैं। इसमें कहा गया the gateway of India geo economic dialogue 2017 begins in which city. Question में पूछा जा रहा है कि the gateway of India geo economic dialogue 2017 जो है ये किस राज्य के अंतर्गत ये अभी हुआ, ठीक है, किस राज्य में हुआ, किस राज्य में हुआ ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे। तो ये हुआ है दोस्तों महाराष्ट्र में, ठीक है। अब इससे जुड़ी ये खबर ये है कि इसको को-होस्ट किसने कराया, तो ministry of external affairs and gateway house ये को-होस्ट थे। और ये सेकंड जो है भारत का जियो इकोनॉमिक डायलॉग फोरम है जो 13 से 14 फरवरी मुंबई में हुआ अभी, ठीक है, महाराष्ट्र मुंबई में, ठीक है। तो आप इसको दोस्तों नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो इसमें कहा गया है Sachin Tendulkar has announce to adopt Donja village under the Sansad Gram Yojana. अभी हाल ही में क्या हुआ है कि जो संसद की एक योजना है जिसके जिसके अंतर्गत आपको एक गांव को गोद लेना होता है, तो संसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत जितने भी एमपी हैं, राज्यसभा के हों या लोकसभा के हों, वो किसी न किसी एक गांव का डेवलपमेंट करने के लिए उसको गोद लेते हैं। तो अभी दोंजा विलेज को सचिन तेंदुलकर ने भी हाल ही में गोद लिया है। तो ये विलेज जो है कहाँ पर है, तो ये दोस्तों महाराष्ट्र का ही एक विलेज है। फाइन। अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो ये है स्कीम एम पी एल ए डी, ठीक है, मतलब बात की जाए the member of parliament local area development division, इसके अंतर्गत क्या है कि गांव को गोद लिया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि 4 करोड़ रुपए जो है ये फंड एलोकेट होता है उस गांव के विकास करने के लिए। तो सचिन तेंदुलकर राज्यसभा के एमपी हैं, ठीक है, और इनको जो ये इन्होंने ये वाला दोंजा विलेज जो है इसको महाराष्ट्र का है, इसको इन्होंने लिया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में दोस्तों पूछा जा सकता है। फाइन। पहले भी तेंदुलकर ने एक विलेज को लिया था, लेकिन क्या हुआ कि कुछ ये वहाँ पर टाइम नहीं दे पाए, तो इस वजह से इनको जो फंड मिला इन्होंने ये रिटर्न भी कर दिया था मिनिस्ट्रीज को, जो करस्पॉन्डेंस मिनिस्ट्री होती है उसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं। इसमें कहा गया है which state has become the India's first ever cashless township located in which state. देखिए आपको ये बताना है कि वो कौन सा स्टेट है जो भारत का पहला कैशलेस टाउनशिप बन गया है, ठीक है। तो आपको किस स्टेट के अंदर ये हुआ है बेसिकली। अब जैसे बताया जाए कि एक छोटी सी कोई भी बॉडी काइंड ऑफ कह सकते हैं या फिर आप ग्रुप ऑफ पीपल कह सकते हैं जिसको हम टाउन कहते हैं, ठीक है, या फिर कोई एक कम्युनिटी जो कंप्लीटली कैशलेस हो चुकी है। तो ये हुई है दोस्तों गुजरात में। अब गुजरात में कहाँ पर, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है। तो गुजरात में जो Narmada valley fertilizers and chemicals हैं जी एन एफ सी, तो अब वो कंप्लीटली कैशलेस कम्युनिटी हो चुकी है। तो आप इसको नोट डाउन यहाँ पर कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली राइट आंसर क्या है, गुजरात। और भारत की पहली कैशलेस टाउनशिप क्या है, Gujarat Narmada valley fertilizers and chemicals G N F C township, ठीक है। और इसको, इसका भी इनोग्रेशन किसने किया, वहाँ के जो गुजरात के सीएम है विजय रूपानी, इन्होंने इसका वहां पर इनोग्रेशन भी किया। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कहा गया है programme Indradhanush 2.0 is associated with which sector. Question पूछा जाएगा कि इंद्रधनुष 2.0 जो है ये किस फील्ड से बिलोंग करता है। तो ये दोस्तों बैंकिंग सेक्टर से बिलोंग करता है। और ये बेसिकली है क्या, देखिए अभी क्या है कि गवर्नमेंट जो है एक इंद्रधनुष 2.0 नाम की योजना जो है लेकर आई है। तो इसमें क्या है कि जितनी भी हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक हैं इनका पुनर्पूंजीकरण का एक कार्यक्रम है, ठीक है। तो इसके तहत क्या है कि बैंकों को बेसल के जो तीन नियम है उसमें अपनी जो उनकी पूंजीगत सिचुएशन है उसको बनाए रखने में एक तरह से हेल्प मिलेगी। तो अगर बात की जाए रिकैपिटलाइजेशन ऑफ पब्लिक सेक्टर जो है लेंडर्स हैं, तो इनके लिए ही ये जो है लाया गया है इंद्रधनुष 2.0। इसकी हम डिटेल में बात करेंगे जब हम बैंकिंग की क्लासेस आपको देंगे तो उसमें हम इसको डिटेल में बताएंगे। लेकिन अभी आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन नहीं पूछा सकता है इंद्रधनुष 2.0 है क्या, किससे रिलेट करता है। तो ये दोस्तों लॉन्च हुआ है recapitalisation of the public sector bank, ठीक है, जिससे कि बैंक जो है वो अभी भी सॉल्वेंट रह चुके हैं और कंप्लीटली जो है वो जो बेसल की थर्ड नॉर्म्स हैं उसको फॉलो करते हुए अपना बिजनेस जो है उसको चलाते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है name the Indian navy ship which has become the first ship in India to be fitted with solar power system. भारतीय नेवी का वो कौन सा शिप है जो भारत का पहला शिप बन चुका है जिसमें सोलर पावर सिस्टम जो है इसको इनेबल कर दिया गया है, ठीक है। तो ये हुआ है आईएनएस सर्वेक्षक के ऊपर, ठीक है। अब इसमें बताना चाहूंगा कि 18 सीट का एक सोलर पैनल लगाया गया है, सोलर पैनल जो 300 में जो वॉट है ये जो है एक तरह से इलेक्ट्रिसिटी इसको जो है जनरेट करेगा और इसको यूज करेगा, ठीक है। तो ये हुआ है आईएनएस सर्वेक्षक के ऊपर। फाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है the Reliance Defence and Engineering Limited RDEL। कभी कभी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि आरडीईएल इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो आप यहाँ पर एब्रीविएशंस भी नोट डाउन करते रहें। Reliance Defence and Engineering Limited जिसको हम कहते हैं आरडीईएल, और इसने साइन किया है एक एमएसआरए एग्रीमेंट जिसको कहते हैं मास्टर शिप रिपेयर एग्रीमेंट। तो ये अभी कौन से कंट्री की नेवी के शिप्स हैं इनको रिपेयर करने के लिए आरडीईएल के साथ में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। तो जो यूएस के नेवी शिप्स हैं, ठीक है, उनको रिपेयर करने के लिए अभी Reliance Defence and Engineering Limited के साथ में एक करार हुआ है, ठीक है। तो आप इस न्यूज को नोट डाउन कर लें ताकि आपसे यही पूछा सकता है इस फॉर्मेट में क्वेश्चन।
अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which organisation has teamed up with Finance Industry Development Council FIDC to conduct training programs for NBFCs। देखिए आपको बताना है कि वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने भी फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल के साथ में टाई अप किया है, जिसमें क्या है कि ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है, जो एनबीएफसीज है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है, जो ये ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत जो भी कंपनीज आती हैं इनके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट कराए जाएंगे। तो फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल है, इसके साथ में एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका टाई अप हुआ है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि वर्ल्ड बैंक का ही एक पार्ट है। तो अभी अल्टीमेटली यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें हमारा राइट आंसर क्या है, वर्ल्ड बैंक। लेकिन दोस्तों वर्ल्ड बैंक का ही एक पार्ट है आईएफसी। आईएफसी क्या है, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, ठीक है। तो इसका टाई अप किसके साथ हुआ है, फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल के साथ में। अब ये जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज हैं ये एनबीएफसीज होती हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज, ठीक है। तो एनबीएफसीज के साथ में अब एनबीएफसीज की जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स है उसको ये डील करेंगे आईएफसी और एफआईडीसी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है who has won the 2017 New Zealand Grand Prix. अभी हाल ही में 2017 न्यूजीलैंड ग्रैंड प्रिक्स जो है ये किसने जीता, तो ये जीता है भारत के जिहान दारूवाला ने। डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो आप इसको नोट डाउन कर लें। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है name the author of the book Army and Nation the Military and Indian Democracy since Independence. अब इस बुक के ऑथर आपको बताने हैं, तो ये बुक लिखी है स्टीव बिलक्लिंटन ने, ठीक है। अब इससे जुड़ी कुछ खबरें मैं आपको बताना चाहूंगा। अब ये बुक है क्या, पहले मैं ऑथर के बारे में बताऊंगा आपको। स्टीवन बिलक्लिंटन जो है ये येले यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं पॉलिटिकल साइंस के, तो इनके ही द्वारा लिखी गई ये बुक है और ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। और ये बुक बताती है जो भी इंडियन आर्मी की रिलेशनशिप है, जो वहाँ की सिविलियन गवर्नमेंट है, देश आज़ाद होने के बाद उसका क्या व्यू है, कैसी है, तो इस सब चीज़ों का जो विवरण है वो इस बुक में लिखा गया है, ठीक है। तो आप ये चीज़ नोट डाउन कर सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है in which country 2017 Cobra Gold joint military exercise has officially launch. आपको बताना है कि 2017 Cobra Gold joint military exercise जो है वो अभी ऑफिशियली कहां पर लॉन्च हुई, तो ये हुई है थाईलैंड में, ठीक है, सबसे पहली चीज। और इससे जुड़ी जो बड़ी खबर क्या है कि यूएस और थाईलैंड जो है ये ऑफिशियली लॉन्च करते हैं 2017 Cobra Gold joint military exercise. और ये कहाँ पर हुई है, थाईलैंड का एक है चोनबुरी प्रोविंस है, वहां पर 14 फरवरी को, ठीक है। और इसमें जो है एक चीज मैं बताना चाहूंगा कि 2017 जो कोबरा गोल्ड है ये 36 एडिशन है मिलिट्री एक्सरसाइज का, और इसमें 8300 जो पर्सनल्स हैं 29 कंट्रीज के उन्होंने इसमें हिस्सा लिया, जिसमें जापान, साउथ कोरिया, चाइना और साउथ ईस्ट एशियन नेशंस जो हैं वो इसके उन्होंने इसमें भागीदारी की, ठीक है। तो आप इसको नोट डाउन कर लें, फाइन। और ये एशिया की लार्जेस्ट मल्टीनेशनल ड्रिल जो है एक्सरसाइज होती है जो थाईलैंड में हर एक वर्ष होती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कहा गया है who has born who has been honoured with the title of candidate master by the World Chess Federation. तो ये इस बच्चे को दिया गया है, सात साल का है ये, और इसका नाम है कुश भगत। तो आपसे सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि कुश भगत जो है ये किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं? तो ये दोस्तों चेस से बिलोंग करते हैं और इनको कैंडिडेट मास्टर का भी टाइटल दिया गया है वर्ल्ड क्लास जो वर्ल्ड चेस फेडरेशन है उसके द्वारा। तो आप इसको नोट डाउन कर लें, ठीक है। और इनकी अभी बहुत ही अच्छी जो है परफॉर्मेंस है, इन्होंने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी थी। अभी हाल ही में western Asian youth chess championship जो है, जो भी संयुक्त अरब अमीरात में हुई यूएई में, तो उसमें इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी और भारत के बहुत ही उभरते ये सितारे हैं जो केवल मात्र सात वर्ष के हैं और जिन्होंने ये कारनामा किया, ठीक है। तो आप इसको नोट डाउन कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है the world's longest elevated cycle path has opened in which country. दुनिया का सबसे बड़ा जो साइकिल साइकिलिंग का वो पाथ है वो किस कंट्री में ओपन किया गया? तो ये हुआ है दोस्तों चाइना में, ठीक है। अब आंकड़े क्या कहते हैं यहाँ पर? आंकड़े ये कहते हैं कि लगभग बात की जाए दोस्तों काफ़ी अधिक मात्रा में 2023 साइकिलिस्ट जो है वो एक बार में इस ट्रैक पर ट्रेवल कर सकते हैं और 15 माइल्स पर आवर की स्पीड से भी साइकिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो ट्रैक है इसकी अगर जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर के बारे में बात की जाए तो ये जो है फाइव माइल्स लॉन्ग है और सिक्सटीन फीट वाइड है, ठीक है। फाइव माइल्स जो है ये लॉन्ग है, ठीक है, और सिक्सटीन फीट जो है ये वाइड है। इसका अगर जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर की हम बात करें तब। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करें, इसमें कहा गया है International Table Tennis Federation ITTF world tour event in world tour event in India started recently in which city. अभी ये इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन जो है इसका एक वर्ल्ड टूर इवेंट है वो भारत के अंदर स्टार्ट हुआ है। तो ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हो रहा है न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो डायरेक्टली आप यहाँ से क्वेश्चन को नोट डाउन कर लें, फाइन। और ये पहली बार हो रहा है तो इस वजह से ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जो हमारे यहाँ का नई दिल्ली का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है, त्यागराज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, ये वहाँ पर हो रहा है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है कि जो जे रूट, जोए रूट जो है वो अब नए टेस्ट क्रिकेट के कैप्टन बना दिए गए हैं किस कंट्री के लिए? तो ये जो रूट जो है वो इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं, तो इंग्लैंड के नए टेस्ट क्रिकेट के कैप्टन जो है ये बन जाएंगे, क्योंकि एलिस्टर कुक ने भी हाल ही में अपनी कैप्टनसी छोड़ दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है Who has inaugurated the International Conference on Next Gen Technologies for Mining and Fuel Industries 2017? आपको बताना है कि किसने भी हाल ही में इनॉग्रेट किया है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो है जो next gen technologies for mining and fuel industries 2017। तो ये जो हमारे यहाँ के union science and technology minister हैं, आप इनके बारे में नोट डाउन कर लें, union science and technology minister ये हैं दोस्तों हर्षवर्धन जी, ठीक है। तो इन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया है, फाइन। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये कॉन्फ्रेंस जो है किसके द्वारा ऑर्गेनाइज होती है, ये की क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। ये ऑर्गेनाइज होती है ministry of environment and forestry के द्वारा, ministry of environment and forestry इसके द्वारा ये अभी विज्ञान भवन में ये कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। इनॉग्रेशन किया हर्षवर्धन जी जो union science and tech minister हैं उन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है which Indian company has entered into a joint venture with European defence major MBDA missile systems. Question में पूछा गया कि वो भारत की कौन सी कंपनी है जिसने अभी जॉइंट वेंचर, मतलब कि संयुक्त रूप से जब दो कंपनियां मिलकर कोई काम करती हैं तो उसको हम जॉइंट वेंचर कह देते हैं। तो वो यूरोप की एक डिफेंस मेजर डिफेंस कंपनी है जिसका नाम है MBDA missile systems. तो ये हुआ है एल एन टी लिमिटेड के साथ में, जो भारत की कंपनी है Larsen and Toubro limited L N T, और जो यूरोप की डिफेंस कंपनी है MBDA missile systems, ठीक है। अब इनका मेन पर्पस क्या है इस ज्वाइंट वेंचर का, ये डेवलपमेंट करेंगे मिसाइल्स भारत के अंदर, और ये मेक इन इंडिया इनिशिएटिव इसके अंतर्गत ये होगा, ठीक है। और कुछ जो भी जो प्रोक्योर किया जाएगा मिसाइल सिस्टम्स को वो अब्रॉड से किया जाएगा, ठीक है। तो आप इस चीज़ को नोट डाउन कर सकते हैं। अब इसमें अगर हिस्सेदारी की बात की जाए तो दो कंपनी है, एक एल एन टी है और दूसरी है MBDA missile systems. तो इक्यावन परसेंट जो हिस्सेदारी है वो एल एन टी की होगी और 49% जो है वो MBDA की। तो मेजर स्टेक होल्डर क्या है, एल एन टी है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है कि international coin fair begins in which city. अभी एक फेयर है इंटरनेशनल क्वाइन फेयर जो है ये कहाँ पर किस शहर में हुआ, तो ये केरला का तिरुवनंतपुरम यहाँ पर हुआ, ठीक है। तो आप इस चीज़ को नोट डाउन कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ किसके द्वारा इनॉग्रेशन हुआ है, तो वहाँ के जो minister for the cooperation tourism and Devaswoms हैं, इनका नाम है श्री कडकम्पल्ली सुरेंद्रम, ठीक है। तो अभी इन्होंने ही इसका इनॉग्रेशन किया है और तिरुवनंतपुरम केरला में। तो ये इनकी मिनिस्ट्रीज भी इंपॉर्टेंट है और किसके द्वारा हुआ है, कहाँ पर हुआ, यही खबर आपसे पूछी जा सकती है। फाइन।
अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया mega event of global investor summit Momentum Jharkhand, ठीक है। ये ग्लोबल इन्वेस्टर समिट है जिसको हम कहते हैं मोमेंटम झारखंड। ये अभी किसके द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया, ठीक है। तो ये हुआ है दोस्तों अरुण जेटली जी के द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा ये कहाँ पर हुई है, तो ये तो आपको बताया झारखंड में, लेकिन क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछा जाएगा। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा सबसे जो की क्वेश्चन यहाँ पर क्या बनता है वो आप नोट डाउन कर लें कि जो भारत के पूर्व टेस्ट क्रिकेट कैप्टन थे एम एस धोनी, अब वो क्या है कि ब्रांड एम्बेसडर होंगे इस समिट्स के लिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है, इसको आप नोट डाउन कर लें, ठीक है। और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने क्या किया कि इसको एड्रेस किया इस समिट को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, तो ये भी एक क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है कि India and which country recently signed the agreement to boost bilateral trade and enhance economic cooperation, ठीक है। तो भारत और वो दूसरा कौन सा देश है जिसके बीच में एक, एक द्विपक्षीय समझौता हुआ है जिसके अंतर्गत उनका जो इकोनॉमिक कोऑपरेशन है इसको और ज़्यादा मजबूत किया जाएगा, ठीक है, और जो बायलेटरल ट्रेड है इसको भी और ज़्यादा मजबूत किया जाएगा। तो ये क्रोएशिया के साथ हुआ है। अब यहाँ से दो क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले कि क्रोएशिया की कैपिटल क्या है, ये है जाग्रेब, और वहाँ के प्रेसिडेंट ये हैं, ठीक है, और करेंसी क्रोएशियन कूना है, और प्राइम मिनिस्टर वहाँ के ये हैं, ठीक है। अब ये न्यूज आप नोट डाउन कर लें। साथ में क्या है कि जो हमारे यहाँ के union commerce and industry minister हैं निर्मला सीतारमन, इन्होंने और मैर्टिना डेलिक जो है ये वहाँ की डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं क्रोएशिया की, और साथ में मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमी है, ये भी उसको टैकल करती हैं। तो ये दोनों जो मिनिस्ट्री हैं ये इनके द्वारा ही हैंडल होती है, ठीक है। तो आप इसको नोट डाउन कर लें, इनके साथ में ये करार किया गया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है the Indian Panorama film festival organise in which city. Question पूछा गया है कि इंडियन पनोरमा फिल्म फेस्टिवल जो है ये किस शहर में जो है ये मनाया जाता है, ठीक है। तो ये अभी हाल ही में कंडक्ट हुआ था कहाँ पर, पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लें। और ये पाँच दिन का एक फेस्टिवल होता है इंडियन पनोरमा फिल्म फेस्टिवल, और ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा हुआ, directorate of information and publicity Andaman and Nicobar administration. किसके एसोसिएशन में हुआ, ministry of information and broadcasting and directorate of film festival I F F I New Delhi, ठीक है। तो इनके साथ, इनके एसोसिएशन में हुआ है। तो ये मुद्दा क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है कि डायरेक्टली आपसे पूछना कि इंडियन पनोरमा फिल्म फेस्टिवल जो है इसका आयोजन अभी हाल ही में किस शहर में हुआ, तो ये हुआ पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार द्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which state government has launch the e prison project to digitalise district jails. जितने भी डिस्ट्रिक्ट जेल हैं उनको डिजिटलाइज करने के लिए एक ई प्रिजन प्रोजेक्ट है ये लॉन्च किया गया।
तो ये किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया? तो ये क्या है, जम्मू एंड कश्मीर ने। तो आप इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लें। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें आपसे पूछा गया है India has become a member of the new network for improving quality of care for maternal newborn and child health. How many member countries in this group? अभी क्या हुआ कि भारत जो है एक नया सदस्य बना है, किसका? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। किसका बना है? Network for improving quality of care for maternal newborn and child health. ठीक है, जो न्यू बेबीज बॉर्न होते हैं उनके स्वास्थ्य के लिए और मदर के लिए एक ये एक समूह है, ठीक है, जो कि उनके लिए एक अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराई जाएं, इसके लिए ये काम करता है। ठीक है, तो भारत अभी इस जो चैनल का एक नया नेटवर्क, जो एक नया मेंबर बना है, तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि अब टोटल मेंबर इसमें कितने हो गए इस ग्रुप में? तो टोटल अब भारत के जुड़ते ही नौ मेंबर हो गए हैं, ठीक है, नाइन। फाइन, ये आप क्वेश्चन नोट डाउन कर सकते हैं। और इसका एम है कि क्वालिटी ऑफ केयर जो है उसको बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया जाए जो न्यू मदर्स और बेबीज़ हैं उनके लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which international organisation has launch its first fully integrated capacity development centre South Asia regional training and technical assistant centre, जिसको हम बोलते हैं साकटेक इन इंडिया। तो आपको बताना है कि वो कौन सा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने लॉन्च किया है, ठीक है, पहला fully integrated capacity development centre जो है S A R T T C का भारत के अंदर। ठीक है, तो ये किसने किया है? ये किया है I am F ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा हुआ है। ठीक है, अब यहाँ से दो क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। सबसे पहला कि यहाँ के चीफ कौन है? चीफ है क्रिस्टीनिया लगार्डे, ये आप नोट डाउन कर लें। ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है I am F का? तो ये है दोस्तों Washington DC, district of Columbia जिसको हम कहते हैं। ठीक है, ये आप नोट डाउन कर लें, वॉशिंगटन में यूएसए इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं। इसमें कहा गया दोस्तों नासिर जमशेद जो है अब ये प्रोविजनली सस्पेंड कर दिए गए हैं all the formats of cricket, सारे के सारे क्रिकेट फॉर्मेट से, क्योंकि इन्होंने कुछ एंटी करप्शन कोड जो है उसका इन्होंने वायलेशन किया है। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं नासिर जमशेद, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो ये कारनामा, अद्भुत कारनामा करने वाले पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं। ठीक है, तो अब ये एंटी करप्शन कोड में ये पकड़े गए हैं, तो इस वजह से इनको सस्पेंड कर दिया गया प्रोविजनली अभी, जब तक इन पर इंक्वायरी ऑफ कमीशन बैठा हुआ है उस टाइम के लिए। एक क्वेश्चन और भी बन सकता है कि नासिर जमशेद किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं, तो ये क्रिकेट से बिलोंग करते हैं। किस कंट्री से करते हैं? पाकिस्तान से, क्योंकि ये भी हाल ही में न्यूज में आया तो इसलिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी जा सकता है। ठीक है, और पाकिस्तान का जैसे हमारे यहाँ का बीसीसीआई बोर्ड है, ठीक है, और पाकिस्तान का बोर्ड क्या है, वो है पीसीबी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। ठीक है, तो ये आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगली वीडियो में हम इसका सेकंड पार्ट लेकर आएंगे। तब तक आप इस लोगो पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसकी PDF फाइल जो है वो आप यहाँ पर इस वेबसाइट पर विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं। वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करें। Thank you friends, have a good day.